आज के इस वीडियो में हम यह जानेंगे कि High Voltage Line पर acb को क्यों नहीं लगाया जाता। जब भी हम High Voltage की बात करते हैं तो या तो वहां पर vcb को लगाया जाता है, इसके अलावा वहां पर कभी ocb, sf6 circuit breaker, abcb इस तरीके के अलग breaker लगाए जाते हैं। वहां acb मतलब air circuit breaker नहीं लगाया जाता। तो इसके पीछे क्या रीजन है वही आज हम जान लेंगे। तो बिना ज्यादा देरी करे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग में आपको सबसे पहले थोड़ा यह पता होना चाहिए कि आखिरकार एक circuit breaker को लगाया ही क्यों जाता है। तो दोस्तों इसके पीछे का जो जवाब है वो काफी ज्यादा सिंपल है, वो आपको इसके नाम से भी पता चल रहा है। इसका नाम है circuit breaker, मतलब कि हमारी जो ये लाइन है, जैसे ये R Y B three phase है और इधर हमने लोड जोड़ रखा है, तो यह जो लाइन है, यह जो सर्किट है पूरा, इस सर्किट को बीच में से ब्रेक करने का काम, बीच में से काटने का काम कौन करता है? वो करता है हमारा circuit breaker. अब दोस्तों circuit breaker के और भी कई सारे फायदे होते हैं, उनको और भी कई रीजन से लगाया जाता है, जैसे कि उसको लगाने से हमें प्रोटेक्शन भी मिल जाती है, वो सब चीजें अलग है। लेकिन circuit breaker का जो मुख्य काम है वो हमको पता चल रहा है इसके नाम से, जो कि है सर्किट को ब्रेक करना। अब दोस्तों एक सवाल आप सभी का मन में आना चाहिए कि अगर circuit breaker का काम सिर्फ सर्किट को ब्रेक करना ही है तो फिर अलग-अलग तरीके के circuit breaker क्यों आते हैं? क्यों acb मार्केट में है, क्यों vcb, क्यों ocb, इस तरीके के circuit breaker क्यों होते हैं? तो दोस्तों इसे मैं आपको एक काफी अच्छे प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से समझा सकता हूं। आप सभी ने कई बार जब इलेक्ट्रिकल का वर्क किया होगा तो आपने देखा होगा अगर आप कभी रनिंग एमसीबी में कोई हमारी एमसीबी चालू है या हमारा कोई भी लोड चालू है, तो उस रनिंग कंडीशन में अगर आप वायर को लगाते हो या वायर को हटाते हो तो वहां पर आपको एक स्पार्क देखने को मिलता है। आप देखते हो कि वहां पे एक स्पार्किंग होती है। इसके अलावा कई बार आपने इलेक्ट्रिकल पोल पर भी जो जियो होते हो, जियो से सर्किट को ब्रेक करते हुए देखा होगा, तो आपने देखा होगा वहां पर एक काफी बड़ा स्पार्क देखने को मिलता है। तो जो दोस्तों वो स्पार्क होता है, उस स्पार्क को इलेक्ट्रिकल में हम आर्क बोलते हैं, हम उसे बोलते हैं इलेक्ट्रिक आर्क। तो ये इलेक्ट्रिक आर्क कब बनती है? तो ये उस कंडीशन में बनती है जब हम हमारे किसी सर्किट को ब्रेक कर रहे होते हैं, बीच में से ओपन कर रहे होते हैं। तो दोस्तों अब जो ये हमारे सर्किट को ब्रेक करने की वजह से जो आर्क उत्पन्न हो रही है, जो हमारी चिंगारी, जो स्पार्क है, उस स्पार्क को ही कंट्रोल करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप के circuit breaker मार्केट में उपलब्ध होते हैं। अब आप सभी एक चीज यह भी बोल सकते हो कि क्यों हम अलग-अलग तरीके के circuit breaker लगा रहे हैं सिर्फ एक आर्क को कंट्रोल करने के लिए। जब हम हमारी एमसीबी में देखते हैं स्पार्किंग होती है तो उससे होगा भी क्या, उससे क्या फर्क पड़ेगा। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो ये आर्क है इलेक्ट्रिक आर्क, ये जब हमारे वोल्टेज कम है तब तो हमें इतनी दिक्कत नहीं होती, लेकिन जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ते हैं लाइन में, जैसे जैसे हमारा करंट बढ़ता है, वैसे वैसे जो ये आर्क होती है, ये आर्क और भी स्ट्रांग हो जाती है, चिंगारी और भी ज्यादा स्ट्रांग होती है। और मैं आपको एक और चीज बता दूं, ये जो आर्क होती है ना, इसका अगर आप टेम्परेचर की बात करो कि कितनी गर्म होती है, तो आप सभी को पता है हमारा जो पानी है वो पानी 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे हमारा भाप बनने लग जाता है, उबलने लग जाता है। तो अगर आप इस आर्क के टेम्परेचर की बात करो तो वो डिग्री सेल्सियस तक होती है। मतलब कि जितने टेम्परेचर से हमारा पानी गर्म होता है उसका 20 गुना ज्यादा टेम्परेचर हमारे इलेक्ट्रिक आर्क का हो सकता है। तो अब आप इससे आइडिया लगा सकते हो कि यह जो आर्क है, अगर इस आर्क को कंट्रोल नहीं किया जाए तो वह आर्क हमारे इलेक्ट्रिकल के जो डिवाइसेस, जो हमारी बस बार है, जो हमारी लाइन है, उन सबको जला के रख सकती है। तो दोस्तों इतना जानने के बाद में अब एक और सवाल आप सभी के मन में आ सकता है कि आखिरकार एक circuit breaker कैसे हमारी जो आर्क है इस आर्क को हमारे कंट्रोल कर लेता है, इस आर्क को बढ़ने नहीं देता। तो दोस्तों जितने भी हमारे circuit breaker होते हैं ना, इस circuit breaker के साथ में आपको एक वर्ड सुनने को मिलेगा जिसे बोलते हैं दोस्तों arc quenching. ये arc quenching क्या है? तो arc quenching का मतलब होता है दोस्तों हमारी जो आर्क है, जो हमारे स्पार्क जनरेट हो रहा है उसको क्विंच करना, मतलब उसको हमारे ठंडा करना बोल सकते हो या उसको खत्म करना, उसका शमन करना arc quenching कहलाता है। तो हमारे जितने भी टाइप के circuit breaker होते हैं इनके सबकी कैपेसिटी होती है किस हद तक हमारे आर्क को क्विंच कर सकती है। और मैं आपको एक और बात बता दूं कि हम जो भी circuit breaker के नाम देखें, जब हम acb की बात करते हैं, vcb, ocb, इसके अलावा हमारा sf6, इनके नाम से ही हमें पता चल जाता है कि जो ये circuit breaker है ये हमारे आर्क को किस तरीके से क्विंच करेंगे, किस तरीके से हमारे आर्क को खत्म करेंगे। जैसे कि अगर acb की बात करें जो हमारी इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा उपयोग होती है लो वोल्टेज पर, इसके अंदर दोस्तों कोई भी ऐसी arc quenching अलग से स्पेशल नहीं होती है। acb के केस में हमारा जो सर्किट ब्रेक होता है वो नॉर्मल हवा में ही हो रहा होता है। लेकिन जब आप vcb की बात करते हो, vcb का इस्तेमाल हम High voltage Line में करते हैं, हमारे 66 केवी तक vcb का इस्तेमाल किया जाता है। तो vcb को High voltage में इसलिए उपयोग कर लिया जाता है क्योंकि vcb के अंदर जहां पर हमारा सर्किट ब्रेक होगा वो चैम्बर हमारा पूरी तरह से वैक्यूम सील्ड होता है, मतलब उस चैम्बर में बिल्कुल भी एयर नहीं होती है। इसके अलावा दोस्तों अगर हमारे circuit breaker में और भी ज्यादा High voltage है तो उस केस में हम ocb को लगाते हैं। ocb का मतलब होता है oil circuit breaker. Oil circuit breaker के केस में ये होता है कि जो भी हमारा सर्किट ब्रेक होगा वो हमारा एक ऑयल से भरे हुए चैम्बर में होगा। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि हमारा जो ऑयल होता है ना दोस्तों, ये ऑयल भी एक तरीके के इंसुलेटर की तरह काम करता है। जैसे हमारे ट्रांसफार्मर के अंदर जो ऑयल उपयोग किया जाता है उस तरीके का ही ऑयल हमारे ocb में उपयोग किया जाता है, ताकि हमारे सर्किट को ब्रेक करते समय किसी भी तरीके के आर्क उत्पन्न नहीं हो। इसके अलावा दोस्तों हमारा ABCB circuit breaker भी इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी फुल फॉर्म होती है एयर ब्लास्ट circuit breaker. इसमें एक मोटर लगा दी जाती है और जब हमारा सर्किट ब्रेक होता है तो जो आर्क बनती है उस आर्क को एयर ब्लास्ट की मदद से, मतलब एक सिलेंडर में हमारी एयर भर लेते हैं और वो एयर जैसी ही हमारी आर्क बनती है, जब हमारा सर्किट ब्रेक होता है इतने में वो जो हमने एयर को जो कंप्रेस करके रखा गया था उस एयर को एकदम से छोड़ा जाता है आर्क के ऊपर। इससे क्या होता है, हमारी जो आर्क होती है वो आर्क हमारी हट जाती है, खत्म हो जाती है। लेकिन आज के समय ABCB circuit breaker का थोड़ा उपयोग कम कर दिया गया है। आजकल इसी का advance version SF6 circuit breaker उपयोग करते हैं। SF6 same हमारा ABCB की तरह ही काम करता है, लेकिन इसमें चीज ये होती है कि हम ABCB के केस में तो हमारी जो नॉर्मल एयर थी उस एयर को ही हम कंप्रेस करके बाद में जैसे हमारा सर्किट ब्रेक होता है हमारी जो आर्क बनती है उस आर्क पे ब्लास्ट करते हैं एयर को। लेकिन SF6 circuit breaker में हमारे नॉर्मल एयर की बजाय यहाँ पे सल्फर फ्लोरा ऑक्साइड गैस का उपयोग किया जाता है। तो यह जो गैस होती है ये आर्क को खत्म करने में और भी ज्यादा कैपेबल होती है। तो इसी वजह से जो हमारी आज के समय जो सुपर हाई टेंशन लाइन है उसके अंदर SF6 circuit breaker का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों बस आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको कई सारी डिफरेंट जानकारी मिली होगी। आपको आज का यह वीडियो कैसा लगा प्लीज हमें एक लाइक जरूर बताइएगा। इतना ही, धन्यवाद।